राजीव जी, आप बंगाल की राजनीति को बखूबी जानते हैं और फिलहाल Tripura के बागडोर तृणमूल Congress के तरफ से संभाले हुए हैं। क्या लग रहा है यहाँ पर, क्या वाकई कुछ बन पाएगा तृणमूल Congress का? क्योंकि आपके पार्टी के ऑफिस के सामने ना तो भीड़ है, ना लोग है, ना नारेबाजी चल रहे हैं। क्या तृणमूल कहाँ पर है इस लड़ाई में?
देखिए, एक चीज़ आपको पहले मैं बोलना चाहेंगे कि जब निर्वाचन के दिन आते हैं तब पार्टी वर्कर लोगों को निर्वाचन क्षेत्र में रहना चाहिए, पार्टी ऑफिस में नहीं। मैं यहाँ का वोटर नहीं हूँ, इसलिए मैं और चुने गुने कुछ हमारा नेतृत्व को ही इसे मैं यहाँ बुलाए है। और एक बात मैं एकदम स्पष्ट रूप से कहना चाहेंगे कि देखिए, तृणमूल Congress पिछले जो पौर निगम का चुनाव हुआ था उसमें अगर ज़बरदस्त फाइट किसी ने दिया था तो तृणमूल Congress ही था, और भाजपा का साथ पूरा टक्कर देके जहां भला कि उस उस चुनाव में ना आ, मतदान शांतिपूर्ण था, ना निष्पक्ष था, आदमी ने मतदान नहीं कर पाए ठीक से, हमारा उम्मीदवार को प्रचार करने नहीं दिया गए थे, हमारा उम्मीदवार को मारा गए थे, पीटा गए थे, और सभी बोलते हैं कि उस उस चुनाव में उस चुनाव में मतदान शांतिपूर्ण नहीं था। उसके बावजूद भी हम लोग द्वितीय स्थान पे उभर के आ चुके थे। उसके बाद थोड़ा सा संगठनिक रूप से हम लोग का भी कहीं कुछ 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 दुर्बल माने दुर्बल थे हम लोग, कहीं कोई त्रुटि थे, तो नेचुरली थोड़ा सा हम लोग पीछे गए। लेकिन तृणमूल Congress लड़ाई का मैदान से पीछे नहीं हटे। तृणमूल Congress लड़ाई का मैदान से पूरा है, इसीलिए हम लोग 28 उम्मीदवार खड़ा किए। आप जाके देखिए, 28 उम्मीदवारों में बहुत सारे ऐसा उम्मीदवार है जो लोग एकदम इंच में इंच में लड़ाई कर रहे हैं, जमीन नहीं छोड़े हैं, और हर बूथ में हम लोगों का एजेंट है कुछ सीटों में, और बाकी सब जगह में उम्मीदवार पूरा एकदम से पूरा जगह पे है, हर एक क्षेत्र में घूम रहा है, बूथ में घूम रहे हैं। हम लोग ज़बरदस्त प्रचार भी किए हैं। हम लोग इतना समझते हैं कि तृणमूल Congress Tripura में आए हैं और Tripura में तृणमूल Congress कल भी था, आज भी है, और जब तक बंगाल में जिस तरह से तरक्की हो रहा है उस हिसाब से तरक्की जब तक Tripura में नहीं हो, जब तक गणतंत्र वापस नहीं आए, जब तक यहाँ कुछ आदमी लोगों का भला नहीं हो, या आदमी लोगों का खम माने जो क्षमता देना चाहिए जनरल पीपल को, वो जब तक नहीं होता है तब तक तृणमूल Congress लड़ाई का मैदान छोड़ के जाएंगे नहीं।
चलिए, आपके बात मान लेते हैं, अब 28 सीटों से लड़ रहे हैं, लेकिन अगर एक साइजेबल वोट आपको मिल जाती है, एक साइजेबल शेयर ऑफ वोटिंग आपको मिल जाती है, तो क्या भविष्य फ्यूचर किस तरीके से आप देख रहे हैं, क्योंकि किसके किसके साथ जाएंगे आप?
देखिए, मैं एक चीज़ आपको अभी भी बताया, थोड़ा देर पहले भी बताया, तृणमूल Congress यहाँ था, हम लोग यहाँ लड़ाई के मैदान में आज से नहीं बहुत साल से है, लेकिन मुश्किल क्या है, कभी-कभी हम लोगों को किसी के ऊपर भरोसा करते थे, वो लोग ठीक मौके मिलने से छोड़ के हम लोगों को चला गया है, तो इसी के कारण थोड़ा-थोड़ा दुर्बल हुआ है। लेकिन अभी हम लोग खुद संभाल रहे हैं और हम लोग संगठन को और मजबूत करने का कोशिश कर रहे हैं। और कहीं-कहीं जगह आप देखेंगे इस जंग में, इस मत, मत माने इस चुनाव में कि तृणमूल Congress कहीं-कहीं अच्छा रिजल्ट भी करेगा, कहीं-कहीं ऐसा भी हो सकता है कि हम लोगों का साथ भी डायरेक्ट फाइट हो सकता है।
अच्छा।
तो अगर एक साइजेबल वोट हमको मिलता है, अगर अच्छा कुछ होता है, तो नेचुरली एक तो चीज़ साफ है कि हम लोग BJP को नहीं चाहते हैं, हम लोग भी नहीं चाहते हैं कि BJP पावर में रहे, क्योंकि इतना पाँच साल में इतना कांड इसने किए हैं, गणतंत्र चला गया है, कोई तरक्की नहीं है, नौजुवान लोगों को कोई बेरोजगारी में भर चुके हैं, शिक्षा बोलिए, स्वास्थ्य बोलिए, हर जगह इन्होंने फेल किया गया है। तो ये सब चीज़ों, और सबसे बड़ा बात जहाँ बंगाल में चलता है दुआरे सरकार, यहाँ चलता है दुआरे गुंडा, तो ये सब का खिलाफ तो हम लोग है। लेकिन मैं इतना कह सकता हूँ, जिस तरह से देखिए इतना माहौल कल से बहुत ख़राब है, यहाँ विशालगढ़ में आप देखिए भयंकर वायलेंस हुआ है। आज सुबह से भी बहुत सारा ऐसा जगह है जहाँ नौलचर में हमारा उम्मीदवार बार बार फ़ोन कर रहा है कि वहाँ से सब बाहर से कहीं दूसरे स्टेट से आदमी आए और आदमी को मत देने नहीं देने जा रहे हैं। बहुत सारा की बहुत तरह की यहाँ दुर्घटनाएं घटी है। कुछ देर पहले भी मेरा पास कुछ खबर आया है, खैरपुर में आया, विशालगढ़ में आया, तेलियामुड़ा में आया, नौलचौर में आया, धनपुर में, बिलोनिया में, अभी अम्बासा का भी अभी अभी खबर आया, कदमतला कुर्ती कमलपुर में भी। तो ये सब जगह में हम लोगों का भी जो एजेंट है उन लोगों के भी धमकी उमकी देके कहीं उठा दिया, कहीं कल रात से धमकी चल रहा है। मेरे एक एजेंट का, हाँ हम लोग, लेकिन देखिए यही यही भी बात है कि इलेक्शन कमीशन बंगाल में देखते हैं कितना तगड़ा होके काम करते हैं, और यहाँ वहाँ इतना सक्रिय है, यहाँ निष्क्रिय है।
कार्रवाई हो रही है इलेक्शन कमीशन की तरफ से?
सेंट्रल फोर्स वहाँ इतना पकड़ रख के काम करते हैं और यहाँ सेंट्रल फोर्स को तो हम लोग कुछ देख ही नहीं रहा है, जस्ट ऐसा ही खड़ा है लोग।